तो आज की वीडियो में अपने देखने वाले की MDS के जो प्रेक्टिकल के एड्मिट कार्ड जारी हो चुके हैं वो आपको किस तरह डाउनलोड करना है सबसे पहले आपको यहां पर क्रोम ओपन कर लेना है ओपन करने के बाद आपको सर्च करना है MDSU सर्च करके आपको प्रोसीड कर देना है फिर आपको सेलेक्ट करना है MDSU सबसे पहले ही वेबसाइट आजाएगी अगर आपको नहीं आता है यह वाली वेबसाइट नहीं आती है सबसे उपर तो आपको थोड़ा सा नीचे स्क्रोल करना है और देखना है कि कहां पर आई विए उसको उसपर क्लिक करोगे तो कुछ इसा इंटरपेस आपके सामने सो हो जाएगा अब आपको यहां पर स्टूडेंट पेनल मिलता है उसपर क्लिक करना है फिर आपको क्या करना है यहां पर डाउनलोड एड्मिट का मतलब प्रैक्टिकल सेंटर डेटेल अभी तक डेट जारी नहीं हुई है डेट कुछ है मतलब यह के दो दिन में जारी हो जाएगी यहां पर जैसा लिखा हुआ है फिर आपको सेलेक्ट करना है आप यूजी है या पीजी यूजी है मतलब आप फाइनल येर में हो बीए सी के यह बीए या फिर बीकॉम के तो आपको यूजी सेलेक्ट करना है अगर आप पीजी से वह तो पीजी सेलेक्ट कर सकते हो फिर आपको फेकल्टी सेलेक्ट कर लेनी है आर से साइंस से बाइवे मतलब कोमर्स से जो पाधर्णिस होगा फिर आपके फॉरुम में जो application नंबर है आपको यहां पर एंटर कर देना है ह। सिंपल साथ को यहां पर एंटर कर देना है मैंने इस को यहां पर कोपी कर रहे था तो मैं यहां पर फेस्ट कर देता हूं आप आपको प्रोसीड करना है और आपका एड्मिट कार्ड यहां पर आ जाएगा अभी यहां पर आप देखोगी कि यहां पर डेट वेट कुछ भी नहीं आई भी है यहां पर लिखा हुआ है सेदान्तिक परिक्षा जो अनुकुर्मांग वे परिक्षा केंदर की जानकारी विश्विदाले की वेबसाइट पर परिक्षा राराम्ब होने की तिति से दो दिवस पूरू उपलगत करवाई जाएगी अब यहां पर भी लिखावा है फैस्ट नंबर पर उपरोग त्विपरण में उल्लेकित परिक्षा केंदर वयान तो अलग से मनलब जो अपने मेन एक्जाम होता है उसके लिए अलग से एड्मिट कार जारी होगा अब जो भी इसकी अपडेट आएगी मतलब यहां पर तो बिल्कुल भी डेट का कोई भी जिक्र नहीं किया हुआ है और जो एक नोटिस आया था ना अपने पास नोटिस में आपको दिखा देता हूँ नोटिस आया था यह वाला इसमें लिखा हुआ है कि आपको 2 सितंबर 2021 से स्टार्ट होंगे तो इसके साब से तो आज जो भी डेट वेट सब कुछ आना चाहिए प्रिक्टिकल उसमें पर एड्मिट करद में अभी कुछ भी डेट नहीं आए तो आप इस सेनल को कर लेना जिससे कि आपको अगर मेरे पास कुछ भी अपडेट आता है तो मैं एक वीडियो के माद्यम से आपको बता दूंगा अगर मैं या पर कुछ भी डालू तो आप अपनी कोलेज में पता कर सकते हो किसी के माद्यम से या फिर मैं अगर मेरे पास कुछ भी अपडेट रहता है तो मैं वीडियो बना के डाली दूंगा तो मिलते हैं अगली वीडियो में चेहिंद बंदे मात्रम है